दैनिक यति राशिफल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। साथ ही राशिफल के बीच में मैं आपको आज यतिवाणी के अंदर छिपकली के शरीर पर गिरने के क्या परिणाम होते हैं या उनका क्या अपने फलादेश समझ सकते हैं या जानते हैं, इस विषय पर बात करूंगा। शकुन और अपशकुन शास्त्र में इनका बहुत अच्छे से विवरण दिया गया है। छिपकली के हर एक अंग पर गिरने का क्या फल होता है यह सब बताया गया है। आज मैं सारे अंगों के विषय में बात नहीं करूंगा, थोड़े बहुत अंगों के विषय में बात करूंगा। बाकी फिर अगले अगले वीडियो में मैं आपको जानकारी देता रहूँगा। इस विषय में अगर आपको भी कुछ पूछना हो तो आप मेरे को फेसबुक के मैसेंजर के अंदर अपना मैसेज लिखकर पूछ सकते हैं। तो यतिवाणी में मैं छिपकली के अंगों पर गिरने के बारे में बात करूंगा। फिलहाल इस समय सबसे पहले देखते हैं आज के दिन का पंचांग कैसा है। आज दिनांक 8 मार्च 2019 शुक्रवार का दिन, फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि मध्य रात्रि एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद में तृतीया तिथि शुरू होगी। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र रात ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। उसके बाद में रेवती नक्षत्र शुरू होगा। पंचक दिन रात चलते रहेंगे। चंद्रमा दिन रात मीन राशि में ही गोचर करता रहेगा। आज का राहुकाल दिन में ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट से बारह बजकर उनपचास मिनट तक रहेगा। आज सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग रात को ग्यारह बजकर सत्रह मिनट से कल सुबह सूर्योदय तक रहेंगे। आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से एक बजकर बारह मिनट तक रहेगा। जोधपुर के समय के अनुसार सूर्योदय आज सुबह छः बजकर उनसठ मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को छः बजकर उनतालीस मिनट पर होगा। चंद्रोदय सुबह आठ बजकर एक मिनट पर होगा और चंद्रास्त रात को आठ बजकर चौदह मिनट पर होगा। आज शुक्रवार को पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है। अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो आज के दिन पश्चिम दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। आज फुलेरा दूज है और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी है। तो मैं मेरे यूट्यूब के सभी महिला दर्शक माताओं, बहनों और बेटियों से महिला दिवस की आपको मैं सबको शुभकामना देता हूँ और चाहता हूँ कि आप देश में खूब नाम कमाएँ, खूब आगे बढ़ें और आपका राष्ट्र के प्रति जो निर्माण में योगदान हो वह बराबर पुरुषों के बराबर हो या उनसे भी अधिक हो, ऐसी मैं आपके लिए कामना करता हूँ। अब देखते हैं आज के दिन बारह राशि वालों का दिन कैसा बीतेगा, उनका राशिफल कैसा है। सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज बारहवें स्थान का चंद्रमा है, यह अच्छा नहीं है। रह रह कर काम में आज आपके अड़चन या विघ्न पैदा होते रहेंगे, ऐसा संकेत भी मिल रहा है कि आज बारहवां चंद्रमा है तो कुछ न कुछ विघ्न होगा ही होगा काम में, आराम से काम बने ऐसा नहीं लग रहा है। आपकी जो शारीरिक क्षमता है उसमें भी थोड़ी कमी लग रही है कि शायद आप इतना आज एक्टिव या जोश में काम ना कर पाएँ। धन संबंधी मामलों में आज अधिक आपको गौर करने की ज़रूरत है। अगर लापरवाही की या फिर आलस किया तो हो सकता है उसमें कुछ थोड़ा बहुत नुकसान हो। आपकी आय निरंतर बनी रहे और लाभ में कोई कमी न आए, इसलिए आज आप पूरा ध्यान लगाएँ, प्रयास करें, यह ठीक रहेगा। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन शानदार उपलब्धि से भरा हुआ है और अगर देखो तो आज आपका व्यापार और व्यवसाय में अचानक तेज़ी आएगी या फिर कोई बड़ा सौदा आदि भी आपको मिल सकता है। अगर कोई नया काम करना चाहते हैं तो आज ज़रूर करें। कहीं बाहर जाने का भी सोच रहे हैं तो अब आप जा पाएंगे। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन अच्छा बन गया है। आपकी सोची समझी रणनीति से किया गया काम सफल होगा। एक नई आशा के साथ आपको जोश भरने वाला समय या मौका मिलने के योग बन गए हैं। आज सरकारी कार्यों में अधिकारी वर्ग का साथ आपको मिलेगा और आज धन मिलने के भी प्रबल योग बने हुए हैं। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के लिए आज का दिन ठीक है और अब समय में भी सुधार हो रहा है आपके। देखा जाए तो आज आप विचार बहुत करेंगे और हर काम के पहले नफ़ा और नुकसान भी सोचेंगे।
आज किसी संत अथवा विचारक से आज आपकी मुलाकात हो सकती है, ऐसा योग बना हुआ है। पारिवारिक दृष्टि से आज आपका दिन सफल बीतने का योग भी बना हुआ है। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए आज का दिन विपरीत चंद्रमा के गोचर वाला बन गया है। आज लापरवाही और आलस आपको नुकसान दे सकता है या आपको आलस और लापरवाही के कारण नुकसान उठाना पड़ सकता है। मंद गति का काम आपको चिंतित कर सकता है और पैसे का जो लेन देन का जो मामला अगर कहीं उलझा हुआ हो तो उसको सुलझाने का प्रयास करें और पैसे के लेन देन को आज पारदर्शिता के साथ करें, नहीं तो ऐसा मामला आगे जाकर उलझ सकता है। आज आपको थोड़ा आर्थिक लाभ भी मिलने का योग बना हुआ है। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। केंद्र स्थान का सप्तम चंद्रमा आज शुभ फलदान करने शुभ फल प्रदान करने वाला है। विवाहित है आप तो आज आपका जीवन साथी आपके प्रति काफ़ी समर्पित रहेगा। प्रेम प्यार में मन लगेगा। अविवाहित अपने रिश्ते की बात चलाएं तो आज अच्छा रहेगा। कुल मिलाकर आज आपका मूड और दिन पूरा अच्छा बीतेगा, यह योग बना हुआ है। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए आज का दिन अच्छा है और जितना आराम से काम करेंगे उतना ही आज आ, काम में आपको आनंद आएगा, मज़ा आएगा और काम भी अच्छा होगा आपका। शायद आज कोई बाहर से कुछ लोग भी मिलने के लिए आपके पास आ सकते हैं। आज आप जो भी काम करें वह अपने पद और प्रतिष्ठा के अनुरूप काम करें। किसी को टोका टोकी करना आज के दिन ठीक नहीं है। अब देखते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए आज का दिन संभल कर काम करके सफलता पाने का बना हुआ है। चंद्रमा भी साथ दे रहा है आपका। परिवार में किसी सदस्य को आज बड़ी सफलता मिलने के योग बने हुए हैं या फिर कोई नया काम भी आप शुरू कर सकते हैं। शाम के समय में कोई पार्टी में या घर के बाहर कहीं आपको जाना पड़े, ऐसा भी योग बना हुआ है। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। आप अगर सरकारी नौकरी में हैं तो आज बॉस के सामने आपकी कड़ी परीक्षा वाली पेशी भी हो सकती है। कमीशन या ज़मीन के काम से जुड़े लोगों को आज लाभ मिलने का योग बना हुआ है। वाहन सुख भी आज मिलने का योग है। आपसी खींचान, खींचतान और मन मुटाव किसी के साथ हो, ऐसे काम से बचें। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। कामकाज के लिए थोड़ा इधर उधर फालतू घूमना पड़ सकता है, लेकिन आज की मेहनत बेकार नहीं जाएगी और लाभ भी मिलेगा। परिवार में कोई शुभ काम संपन्न होने की भी प्रबल संभावना है या संकेत ऐसा मिल रहा है। आज आपको यात्रा भी करनी पड़ सकती है।
अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि राशिफल के बीच में मैं आपको यतिवाणी में छिपकली के शरीर छिपकली का हमारे शरीर के किसी अंग पर गिरने से क्या फल मिलता है, इस विषय में बात करूँगा। तो अब मैं आपको, हालाँकि छिपकली हमारे शरीर के किसी भी अंग पर गिरे, इस विषय में एक एक अंग का विश्लेषण एक साथ इस वीडियो में नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसे बहुत से शरीर के अंग हैं तो इसमें टाइम बहुत लगेगा। इसलिए मैं पाँच छः अंगों के बारे में आज बात करता हूँ, बाकी के लिए अगले वीडियो में फिर बात करूँगा। इस प्रकार से थोड़े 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 करके पूरे शरीर के हर अंग के ऊपर छिपकली गिरने के परिणाम को मैं आपको बता दूँगा। आप मेरा वीडियो बहुत ध्यान से देखें और आपसे विनम्र अनुरोध है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि मेरा जैसे ही वीडियो कोई पोस्ट हो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। आप मेरे वीडियो को लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। अब देखते हैं कि छिपकली हमारे शरीर पर किस अंग पर गिरती है तो उसका क्या फल हमें मिलता है। ऐसे तो छिपकली प्राय हर घरों में मिल जाती है। छिपकली एक बहुत ही शांत छोटा जीव है। यह हमारे घर में प्राय तस्वीरों के पीछे या फिर पर्दों के पीछे या फिर ऐसी किसी जगह पर जहाँ उसको छोटी सी जगह छिपकने छिपने को मिल जाती है, यह वहाँ पर रहती है। और यह प्राय रात को रोशनी जब लाइट अपने करते हैं, बिजली जलाते हैं, घर की रोशनी करते हैं, तब यह सामने आती है और इनका जो मुख्य भोजन है वह लाइट के आसपास में उड़ने वाले कीट पतंगे ही होते हैं। यह एक प्रकार से अशुभ चीज़ भी जीव माना गया है, लेकिन इसके कई कई बार ऐसे शुभ परिणाम भी बहुत देखने को मिलते हैं कि वो आश्चर्य होता है कि ऐसा छिपकली को इस रूप से देखने में भी इतना फल मिलता है। लेकिन आज हम छिपकली के गिरने से शुभ अशुभ परिणाम के बारे में बात करेंगे। मैंने इस विषय में पहले भी एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है, वह भी आप देख सकते हैं। छिपकली अगर किसी के दाहिने कान के ऊपर गिरती है तो दाहिने कान का मतलब कि आभूषण प्राप्त होने वाला है, और अगर छिपकली बाएं कान के ऊपर गिरती है तो बायां कान जो हार्ट के ऊपर होता है, ऐसा माना जाता है कि उससे आयु में वृद्धि होती है।
छिपकली किसी व्यक्ति के सिर अथवा दाहिने हाथ पर गिरे तो सम्मान मिलने की संभावना रहती है, किंतु बाएँ हाथ पर गिरे तो धन हानि हो सकती है। अगर छिपकली सीधे किसी के बालों में गिरे तो यह अच्छा शकुन नहीं माना जाता है। इसका मतलब उस व्यक्ति की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो सकती है। सर के बाल हमारे सर के ऊपर होते हैं और सर के ऊपर कोई चीज़ पड़ती है तो उसका हमारे चोटी से लेकर एडी तक पूरा प्रभाव माना जाता है। इसलिए ही छिपकली का बालों में गिरना शुभ नहीं माना गया है। छिपकली अगर बालों में गिरती है तो तबीयत ज़्यादा खराब होने का संकेत मिलता है। अगर कोई व्यक्ति छपक छिपकली के जोड़े को संभोग करते देख लेता है तो यह इस बात का संकेत मिलता है कि जल्दी ही उसकी मुलाकात किसी पुराने प्रेमी से या पुराने दोस्त से या पुराने रिश्तेदार से होगी। इसमें और भी एक जगह लिखा हुआ है कि छिपकली को अगर संभोग करते देखा जाए तो प्रेम करने वालों के संबंध और प्रगाढ़ हो जाते हैं। नए घर में अगर प्रवेश करते समय गृह स्वामी को छिपकली अपने आगे आगे घर के अंदर भागती हुई दिखाई दे, यह बहुत ही बढ़िया और शानदार शकुन माना गया है कि नए घर में मालिक जब पहली बार प्रवेश करता है और उसके ठीक आगे आगे सामने से छिपकली अंदर जाती हुई है, यह स्व शकुन बहुत अच्छा है। ऐसा माना गया है कि ऐसा अगर हो जा हो जाता है तो उस घर में रहने वाले उस स्वामी की आयु भी बढ़ती है, सुख समृद्धि, ऐश्वर्य, यश, मान, कीर्ति, पद, प्रतिष्ठा, धन, दौलत सब कुछ बढ़ता है उस घर में। अगर गृह स्वामी मकान में प्रवेश करता है और उस समय सामने से छिपकली दिख जाए और उसके ऊपर अगर मिट्टी लगी हुई हो या फिर घर घर में प्रवेश करते ही कोई मरी हुई छिपकली दिख जाए तो यह शकुन अच्छा नहीं माना गया है। जैसा कि मैंने आपको पहले अभी बताया कि छिपकली घर के अंदर प्रवेश करते समय अंदर की तरफ़ भागती हुई दिखाई दे या अंदर घुसती हुई या अंदर चलती हुई आगे आगे दिखाई दे तो यह बहुत ही अच्छा शकुन होता है। लेकिन जो मरी हुई दिखाई दे या मिट्टी सनी हुई दिखाई दे तो इसका उल्टा परिणाम भी होता है, यानी कि रोग, शोक, कष्ट, तकलीफ, कलेश आदि बढ़ावा घर में रहेगा। अगर दो छिपकलियाँ आपस के अंदर लड़ती हुई या झगड़ा करते हुए दिखाई दे तो समझना चाहिए कि आने वाले समय में आपका किसी बेहद नज़दीकी रिश्तेदार, मित्र अथवा पड़ोसी आदि से कोई झगड़ा होने की पूरी संभावना है। और शकुन शास्त्र के अंदर अगर देखें तो भोजन करते वक्त यदि छिपकली का बोलना हमारे कान में सुनाई देता है स्वर, तो यह बहुत ही शुभ समाचार देने वाला फल होता है। हालांकि छिपकली, जैसा कि मैंने बताया, रात को ही घर में हमको दिखाई देती है, दिन में यह प्राय हमको दिखाई नहीं देती है। और इसका जो बोलना है वह भी रात को ही हमें सुनाई देता है, दिन में इसका बोलना सुनाई कम ही देता है। हालांकि कई बार यह दिन में भी इसकी आवाज़ हमारे को सुनाई देती है, लेकिन अगर खाना खाते समय हमारे को छिपकली की आवाज़ सुनाई दे देवे तो इसको बहुत ही शुभ शकुन मानना चाहिए। ऐसा करने से, ऐसा अगर होता है तो पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होती है, धन दौलत में भी बढ़ोतरी होती है, कुल मिलाकर कामकाज में बढ़ोतरी और प्रगति होती है और घर में सुख शांति बढ़ती है। यह था आज यति वाणी के अंदर छिपकली के अंगों पर गिरने से क्या परिणाम मिलता है, इस विषय पर कुछ जानकारी, कुछ बातचीत मैंने की। आगे फिर मैं इस विषय को और भी कभी बताता रहूँगा आपको। वीडियो का समय ज़्यादा ना हो जाए इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बातें ही वीडियो में करता हूँ। आपको अगर इस विषय में कोई ज़्यादा जानकारी चाहिए तो फेसबुक के मेरे मैसेंजर में आप मेरे को लिख लिख कर पूछ सकते हैं। वैसे मैं राशिफल के बीच में भी नीचे पट्टी के अंदर मेरा फ़ोन नंबर भी लिखता हूँ, आप वहाँ पर उस नंबर पर भी फ़ोन करके बातचीत कर सकते हैं। लेकिन फ़ोन करने का ग्यारह बजे से पाँच बजे के बीच में ही फ़ोन पर बात करें तो मैं आपसे बातचीत कर सकता हूँ। अब देखते हैं बाकी की बची हुई दो राशियाँ, जिसमें कुंभ और मीन बाकी बची हुई है। तो पहले देखते हैं कुंभ राशि का आज का दिन कैसा बीतेगा। कुंभ राशि के लिए आज का दिन सादा और साधारण बीते ऐसा लग रहा है, क्योंकि आज चंद्रमा का कोई विशेष फल मिले ऐसा नहीं लग रहा है।
इस राशि की अगर महिलाएँ हैं आप तो आज आपके परिवार में कार्यों में आप, परिवार के कार्यों में आप आज उलझी रहेगी और परिवार के अंदर व्यवस्थाएँ सुधारने में भी आपका पूरा समय बीतेगा। यात्रा को और नए इन्वेस्टमेंट को आज के दिन टालना ठीक रहेगा। आप अपने स्वास्थ्य के ऊपर भी आज ध्यान दें। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। आज कुछ ऐसा काम बनेगा जिसको कर, करने के बाद में मन को शांति मिलेगी। आज किंतु परंतु से बचें और जो करना है खुलकर करें, क्योंकि राशि का चंद्रमा आज आपको सफलता और लाभ दोनों प्रदान करने वाला है। शत्रु भी आज अपनी योजना में असफल हो जाएंगे। कुल मिलाकर आज आपका जो प्रभाव है वह सबका, सब पर भारी पड़ने वाला है। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। साथ ही मैंने यतिवाणी के अंदर छिपकली का हमारे अंगों पर, अलग-अलग अंगों पर गिरने का क्या-क्या फल मिलता है, इस विषय पर बातचीत की है। आप मेरे वीडियो को ध्यान से देखिए, सुने, लाइक करें और आगे से आगे शेयर भी करें। कल फिर मैं नए पंचांग और राशिफल के साथ यतिवाणी में किसी नए विषय पर या फिर छिपकली के इसी विषय को और आगे बढ़ाकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।